पुष्पा नाम सुन के फ्लावर समझे क्या? फायर है मैं।
हेलो दोस्तों, आपका स्वागत है आपके और हमारे चैनल Collection Tag में। और आज हम बात करेंगे इंडिया की छह बड़ी फिल्मों के बारे में, जिसमें salman khan की फिल्म अंतिम, akshay kumar की फिल्म सूर्यवंशी, अहान शेट्टी की फिल्म तड़प, करण देओल की फिल्म वेले, आयुष्मान खुराना की फिल्म चंडीगढ़ करे आशिकी, हॉलीवुड की फिल्म स्पाइडरमैन और साउथ की सबसे बड़ी फिल्मों में से एक पुष्पा शामिल है। और आपको बताएंगे इन सभी फिल्मों का अभी तक का टोटल बॉक्स ऑफिस कलेक्शन कितना रहा, कौन सी फिल्म ने मारी अभी तक बॉक्स ऑफिस पर बाजी और कौन बना आज का सबसे बड़ा किंग। तो दोस्तों यह सब जानने से पहले अगर आपने हमारे चैनल Collection Tag को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी सब्सक्राइब का बेल आइकॉन प्रेस कर दें, जिससे आपको लेटेस्ट वीडियो के बॉक्स ऑफिस कलेक्शन की रिपोर्ट मिलती रहेगी सबसे पहले। तो दोस्तों सबसे पहले बात कर लेते हैं akshay kumar की फिल्म सूर्यवंशी के बारे में। आपको बता दें सूर्यवंशी फिल्म में आपको akshay kumar के साथ कटरीना कैफ लीड रोल में दिखाई दी थी। वहीं फिल्म में आपको अजय देवगन और रणवीर सिंह का भी काफी जबरदस्त केमियो देखने को मिला था। वहीं फिल्म का बजट था एक सौ पचास करोड़ रुपए, लेकिन इस फिल्म को पब्लिक और क्रिटिक्स ने काफी ज्यादा पसंद किया और लगभग 4.5 स्टार रिव्यू दिया, जिस वजह से फिल्म के वर्ड ऑफ माउथ में काफी जबरदस्त ग्रोथ देखने को मिली। और सूर्यवंशी फिल्म ने अपने पहले दिन बॉक्स ऑफिस पर रिलीज होते ही 26 करोड़ 29 लाख रुपए से भी ज्यादा की ओपनिंग की, जिस वजह से यह फिल्म akshay kumar के करियर के साथ साथ इस साल बॉलीवुड की सबसे बड़ी ओपनर फिल्म साबित हुई। इसी के साथ फिल्म ने अपने दूसरे दिन भी बॉक्स ऑफिस पर काफी अच्छी पकड़ बनाए रखी और लगभग 23 करोड़ पिचासी लाख रुपए कमाए। लेकिन फिल्म के तीसरे दिन संडे होने की वजह से इस फिल्म का कलेक्शन काफी ज्यादा बढ़ा और फिल्म ने अपने तीसरे दिन संडे को काफी बड़ा धमाका करते हुए 26 करोड़ चौरानवे लाख रुपए का जबरदस्त आंकड़ा पार किया। वहीं यह फिल्म अपने पहले हफ्ते भी 100 करोड़ रुपए का आंकड़ा पार करने में कामयाब रही और फिल्म ने अपने पहले हफ्ते 120 करोड़ 29 लाख रुपए कमाए। लेकिन अगर फिल्म के अभी तक के टोटल कलेक्शन की बात करें तो सूर्यवंशी फिल्म अपने बयालीसवें दिन यानी आज 8 लाख रुपए के आसपास कमाई कर रही, जिससे फिल्म का बयालीस दिनों का total Indian box office collection एक सौ पंचानवे करोड़ चौवालीस लाख रुपए से ज्यादा रहेगा। वहीं अब बात कर लेते हैं बॉलीवुड के सुपरस्टार salman khan की फिल्म अंतिम द फाइनल ट्रूथ के बारे में। आपको बता दें इस फिल्म में आपको salman khan के साथ आयुष शर्मा लीड रोल में दिखाई दिए थे। वहीं फिल्म का बजट था 40 करोड़ रुपए, लेकिन इस फिल्म को भी पब्लिक और क्रिटिक्स ने काफी ज्यादा पसंद किया और काफी अच्छी स्टोरी लाइन होने की वजह से इस फिल्म को 4 स्टार रिव्यू दिया, जिस वजह से अंतिम फिल्म का वर्ड ऑफ माउथ काफी ठीक ठाक रहा। लेकिन इसके बावजूद इस फिल्म ने अपने पहले दिन सिर्फ बॉक्स ऑफिस पर 5 करोड़ 3 लाख रुपए की ओपनिंग की। इसी के साथ फिल्म के दूसरे दिन के कलेक्शन में थोड़ी सी ग्रोथ देखने को मिली और फिल्म ने अपने दूसरे दिन 6 करोड़ 3 लाख रुपए कमाए। लेकिन फिल्म के तीसरे दिन संडे होने की वजह से फिल्म के कलेक्शन में लगभग 15 से 20% की ग्रोथ देखी गई और फिल्म ने अपने तीसरे दिन संडे को 7 करोड़ 55 लाख रुपए का जबरदस्त आंकड़ा पार किया। वहीं अगर फिल्म के पहले हफ्ते और अभी तक के टोटल कलेक्शन की बात करें तो salman khan की फिल्म अंतिम अपने पहले हफ्ते अपने बजट से लगभग 80% से ज्यादा की रिकवरी करने में कामयाब रही और फिल्म ने अपने पहले हफ्ते उनतीस करोड़ पैंतीस लाख रुपए से भी ज्यादा की कमाई की। इसी के साथ इस फिल्म को अभी तक बॉक्स ऑफिस पर रिलीज हुए बाईस दिन से ज्यादा हो चुके हैं और रिपोर्ट्स के मुताबिक salman khan की फिल्म अंतिम अपने बाईसवें दिन यानी आज चार लाख रुपए से भी ज्यादा की कमाई कर रही, जिससे इस फिल्म का बाईस दिनों का total Indian box office collection चालीस करोड़ सात लाख रुपए से ज्यादा रहेगा और यह फिल्म अपने चालीस करोड़ रुपए के बजट को रिकवर करने में कामयाब रहेगी। लेकिन अब बात कर लेते हैं इस एपिसोड की तीसरी फिल्म अहान शेट्टी की तड़प के बारे में। आपको बता दें इस फिल्म में आपको सुनील शेट्टी के बेटे अहान शेट्टी और तारा सुतारिया लीड रोल में दिखाई दी थी। वहीं तड़प फिल्म का बजट था बीस करोड़ रुपए, लेकिन इस फिल्म को पब्लिक और क्रिटिक्स ने काफी ज्यादा पसंद किया और काफी अच्छी स्टोरी होने की वजह से फिल्म को थ्री स्टार रिव्यू दिया, क्योंकि यह फिल्म साउथ की फिल्म आर एक्स हंड्रेड की रीमेक थी। वहीं अगर फिल्म के बॉक्स ऑफिस कलेक्शन की बात करें तो इस फिल्म ने भी अपने पहले दिन बॉक्स ऑफिस पर काफी अच्छी पकड़ बनाते हुए चार करोड़ पांच लाख रुपए से भी ज्यादा की ओपनिंग की। इसी के साथ फिल्म ने अपने दूसरे दिन भी बॉक्स ऑफिस पर काफी अच्छी पकड़ बनाए रखी और लगभग चार करोड़ बारह लाख रुपए कमाए। लेकिन फिल्म के तीसरे दिन संडे होने की वजह से इस फिल्म के कलेक्शन में भी काफी ज्यादा ग्रोथ देखने को मिली और फिल्म ने अपने तीसरे दिन संडे को काफी बड़ा धमाका करते हुए पांच करोड़ पैंतीस लाख रुपए का जबरदस्त आंकड़ा पार किया, जिस वजह से माना जा रहा था यह फिल्म अपने चौथे दिन बॉक्स ऑफिस पर काफी बड़ा धमाका करेगी। लेकिन इसके बावजूद इस फिल्म ने अपने चौथे दिन बॉक्स ऑफिस पर काफी ज्यादा ड्रॉप पाते हुए दो करोड़ पच्चीस लाख रुपए के आसपास कमाई की। लेकिन यह फिल्म अपने पहले हफ्ते बॉक्स ऑफिस पर ठीक ठाक प्रदर्शन करने में कामयाब रही और फिल्म ने अपने पहले हफ्ते अपने बजट को रिकवर करते हुए इक्कीस करोड़ एक लाख रुपए के आसपास कमाई की। इसी के साथ इस फिल्म को अभी तक बॉक्स ऑफिस पर रिलीज हुए पंद्रह दिन हो चुके हैं। रिपोर्ट्स के मुताबिक तड़प फिल्म अपने पंद्रहवें दिन यानी आज बॉक्स ऑफिस पर पच्चीस लाख रुपए के आसपास कमाई कर रही, जिससे फिल्म का पंद्रह दिनों का total Indian box office collection छब्बीस करोड़ बीस लाख रुपए से ज्यादा रहेगा। लेकिन अब बात कर लेते हैं आयुष्मान खुराना और वाणी कपूर की फिल्म चंडीगढ़ करे आशिकी के बारे में। आपको बता दें इस फिल्म का बजट सिर्फ पैंतीस करोड़ रुपए था। वहीं इस फिल्म को इंडियन बॉक्स ऑफिस पर लगभग दो हजार पाँच सौ स्क्रीन पर रिलीज किया गया और इतनी ज्यादा स्क्रीन पर रिलीज होने की वजह से इस फिल्म को पब्लिक और क्रिटिक्स ने भी काफी ज्यादा पसंद किया और लगभग फोर स्टार रिव्यू दिया, जिस वजह से फिल्म का वर्ड ऑफ माउथ काफी ठीक रहा। और फिल्म ने अपने पहले दिन बॉक्स ऑफिस पर रिलीज होते ही तीन करोड़ पिचहत्तर लाख रुपए से भी ज्यादा की ओपनिंग की। इसी के साथ चंडीगढ़ करे आशिकी फिल्म को अभी तक बॉक्स ऑफिस पर रिलीज हुए आठ दिन हो चुके हैं और रिपोर्ट्स के मुताबिक यह फिल्म अपने आठवें दिन यानी आज बॉक्स ऑफिस पर एक करोड़ बाईस लाख रुपए के आसपास कमाई कर रही, जिससे फिल्म का आठ दिनों का total Indian box office collection चौबीस करोड़ तिरासी लाख रुपए से ज्यादा रहेगा। लेकिन अब बात कर लेते हैं करण देओल की फिल्म वेले के बारे में। आपको बता दें इस फिल्म में आपको सनी देओल के बेटे करण देओल लीड रोल में दिखाई दिए थे। वहीं इस फिल्म का बजट था छब्बीस करोड़ रुपए, लेकिन इस फिल्म को इंडियन बॉक्स ऑफिस पर काफी कम स्क्रीन मिली, लेकिन फिल्म को पब्लिक और क्रिटिक्स ने काफी ज्यादा पसंद किया और लगभग थ्री पॉइंट फाइव स्टार रिव्यू दिया, जिस वजह से वेले फिल्म का पहले दिन का कलेक्शन ठीक ठाक रहा और फिल्म ने अपने पहले दिन दो करोड़ बाईस लाख रुपए से ज्यादा की ओपनिंग की। इसी के साथ फिल्म के दूसरे दिन के कलेक्शन में भी काफी अच्छी ग्रोथ देखने को मिली और फिल्म ने अपने दूसरे दिन दो करोड़ चालीस लाख रुपए कमाए। लेकिन फिल्म के तीसरे दिन संडे होने की वजह से इस फिल्म का कलेक्शन काफी ज्यादा बढ़ा। वो फिल्म ने अपने तीसरे दिन संडे को दो करोड़ नब्बे लाख रुपए का जबरदस्त आंकड़ा पार किया। वहीं यह फिल्म अपने पहले हफ्ते भी अपने बजट से लगभग चालीस परसेंट की रिकवरी करने में कामयाब रही। वो फिल्म ने अपने पहले हफ्ते 10 करोड़ उनासी लाख रुपए कमाए। वहीं फिल्म को अभी तक बॉक्स ऑफिस पर रिलीज हुए 8 दिन हो चुके हैं। वो रिपोर्ट के मुताबिक वेले फिल्म अपने आठवें दिन यानी आज इकतालीस लाख रुपए के आसपास कमाई कर रही, जिससे फिल्म का 8 दिनों का total Indian box office collection 11 crore 20 lakh रुपए से ज्यादा रहेगा। लेकिन अब बात कर लेते हैं हॉलीवुड की film Spiderman no way home के बारे में। आपको बता दें इस फिल्म का बजट लगभग 200 मिलियन डॉलर से भी ज्यादा था। वहीं इस फिल्म को पब्लिक और क्रिटिक्स ने काफी ज्यादा पसंद किया और खासकर ट्रेंड एनालिस्ट तरन आदर्श ने तो इस फिल्म को 5 में से 5 स्टार रिव्यू दिया, जिस वजह से इंडियन फैंस को यह फिल्म काफी ज्यादा पसंद आई। वो फिल्म ने अपने पहले दिन इंडियन बॉक्स ऑफिस पर 36 लाख रुपए से भी ज्यादा की ओपनिंग की, जिस वजह से यह फिल्म हॉलीवुड की इस साल की सबसे बड़ी ओपनर फिल्म बन गई। इसी के साथ अगर फिल्म के दूसरे दिन के कलेक्शन की बात करें तो माना जा रहा है इस फिल्म का दूसरे दिन का कलेक्शन भी थोड़ा बढ़ेगा और हो सकता है फिल्म का दूसरे दिन का आज का कलेक्शन उनचालीस करोड़ रुपए से ज्यादा रहे, जिस वजह से Spiderman no way home film का 2 दिनों का टोटल इंडियन कलेक्शन करोड़ पचास लाख रुपए से ज्यादा रहेगा। लेकिन अब बात कर लेते हैं साउथ के सुपरस्टार अल्लू अर्जुन की फिल्म पुष्पा के बारे में। आपको बता दें पुष्पा फिल्म इस साल की सबसे बड़ी साउथ फिल्मों में से एक है। वहीं इस फिल्म का बजट है 250 करोड़ रुपए। इसी के साथ पुष्पा फिल्म को भी पब्लिक और क्रिटिक्स ने काफी ज्यादा पसंद किया और लगभग 4.5 स्टार रिव्यू दिया, जिस वजह से माना जा रहा है यह फिल्म अपने पहले दिन इंडियन बॉक्स ऑफिस पर काफी बड़ा धमाका करेगी और सारे रिकॉर्ड तोड़ देगी। वहीं अगर फिल्म के कलेक्शन की बात करें तो इस फिल्म का पहले दिन का तमिल बॉक्स ऑफिस कलेक्शन पैंतीस करोड़ रुपए से ज्यादा रहने की उम्मीद है। लेकिन फिल्म का हिंदी कलेक्शन थोड़ा कम रहेगा, क्योंकि यह फिल्म अपने पहले दिन हिंदी बॉक्स ऑफिस पर सिर्फ 6 करोड़ 50 लाख रुपए के आसपास कमाई कर रही। लेकिन इसके बावजूद यह फिल्म तेलुगु बॉक्स ऑफिस पर काफी अच्छी पकड़ बनाने में कामयाब रही। वो फिल्म तेलुगु बॉक्स ऑफिस पर 11 करोड़ रुपए से ज्यादा का कलेक्शन करेगी, जिस वजह से पुष्पा फिल्म का पहले दिन का total Indian box office collection 52 crore रुपए से ज्यादा रहेगा। तो, तो दोस्तों आज के कलेक्शन के मामले में तो साउथ के सुपरस्टार अल्लू अर्जुन की फिल्म पुष्पा मारेगी बाजी, जिस वजह से अल्लू अर्जुन बनेंगे इंडिया के सबसे बड़े सुपरस्टार और पुष्पा फिल्म बनेगी इंडिया की सबसे बड़े ब्लॉकबस्टर फिल्म। वहीं दूसरे नंबर पर रहेगी हॉलीवुड की फिल्म स्पाइडरमैन। लेकिन अगर आपने इन सभी फिल्मों को देखा है तो आपको इन सभी फिल्मों में से कौन सी फिल्म सबसे ज्यादा पसंद आई और आप इन सभी फिल्मों में से कौन सी फिल्म को कहोगे इंडिया की सबसे बड़ी ब्लॉकबस्टर फिल्म और फ्लॉप फिल्म? akshay kumar की फिल्म सूर्यवंशी को, salman khan की फिल्म अंतिम को, आन शेट्टी की फिल्म तड़प को, करण देओल की फिल्म वेले को, आयुष्मान खुराना की फिल्म चंडीगढ़ करे आशिकी को, हॉलीवुड की फिल्म स्पाइडरमैन को या फिर साउथ के सुपरस्टार अल्लू अर्जुन की फिल्म पुष्पा को? आपकी राय हमें नीचे कमेंट कर जरूर बता। और हमारे वीडियो पसंद आई हो तो हमारे इस वीडियो को लाइक करें और जाते जाते आपके और हमारे चैनल Collection Tag को भी सब्सक्राइब कर बेल आइकन प्रेस कर दे, जिससे आपको लेटेस्ट का बॉक्स ऑफिस कलेक्शन की रिपोर्ट मिलती रहेगी सबसे पहले।